वाइस हमारा नाक्स टॉपिक है डिफरेंस विट्विन आर्ट्रीज एंड वेन गाइस मैं आपको बताऊंगी आर्ट्रीज और वेन में क्या डिफरेंस होता है तो स्टार्ट करते हैं फिर्स आप आर्ट्रीज में वाल्स एपसेंट होते हैं वाल्स क्यों एपसेंट होते हैं क्योंकि यहां पर pressure बहुत लो होता है backflow होने के डर की वजह से veins में walls present होते हैं next point है after death it empty arteries empty हो जाती है death के बाद लेकिन veins में blood contain रहता है arteries में कोई blood नहीं रहता death होने के बाद इन arteries only 30-40% of blood present arteries में कितना percent blood होता है only 30-40% and veins में ज्यादा percent blood होता है arteries में pulse present होती है जो भी हम feel करते हैं doctor के पास जाते हैं doctor यहां से feel करता है arteries यहां पर pulse present होती arteries में veins में कोई भी pulsation नहीं होती and next point arteries में oxygenated blood होता है oxygenated blood मतलब pure blood होता है and pure blood लेकिन कुछ cases में accept some form cases जैसे कि pulmonary artery अगर हम बात करें तो वहां पर कुछ cases को छोड़कर बाकि arteries में mostly oxygenated blood और अगे oxygenated blood कों हर्ड से दूर की तरफ लए जाती है हमारे पूरी बोड़ी में distribute करती हैं ब्लड को फुरक्टिंग वेसल्स के लाती है जो कि आर्टीर की वाल थिक होती है और इनका लूमन। नेरो होता है Justice की वाल होती एंड की वाल सि होतीες में वेन्स में वही तो जो अंदर वाले ओनों होता है इसकी वाजासे कोलेस्टरॉल वागर होने और इसकी वॉल पतली होती है तो यह था आर्ट्रियो ज्रें में डिफेंस अब मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करेएगा चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो पर कमेंट करके बताएगा आपको वीडियो कैसी लगी मिलते हैं नेक्स वीडियो को साथ तब तक के लिए बाए बाए